हलो गाईज, 110 शब्द प्रति मिनट एडिटोरियल डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बात स्टार्ट, ओक्सिजन की कमी से होने वाली मोतों पर संसद में स्वास्थिय राज्य मंत्री के बयान को लेकर स्वाभाविक ही विवाद छिड गया है एक सवाल के जवाब में मंत्री ने कहा कि देश में ओक्सिजन की कमी से एक भी कोरोना मरीज की मोत नहीं हुई उन्होंने इसपस्ट किया कि स्वास्थिय राज्यों का विशे है और उनके द्वारा उपलब्ध कराए गए आकडों के आधार पर ही यह तथ्य सामने आया है अब सरकार और पार्टी के परवक्ता मंत्री के बचाव में उतर आये हैं कागजों पर मोतों की वजह बेशक ओक्सिजन की कमी न दर्ज की गई हो पर इसका मतलब यह नहीं की कोरोना की दूसरी लहर में यह समश्या पेश ही नहीं आई उस दोरान देश के अनेक अस्पतालों ने लिखित घोशनाय की थी की उन्हें जरूरत भर का ओक्सिजन उपलब्ध नहीं हो पा रहा है फिर ओक्सिजन न मिल पाने के कारण होने वाली मोतों के ब्योरे भी तमाम अखबारों और विभिन संचार माध्यमों में प्रकाशित प्रसारित हुए थे ओक्सिजन के लिए जगय जगय हलकान होते परिजनों की तस्वीरें और व्यथा कथाएं टीवी चैनलों पर दिखाई गई थी उस वक्त बहुत सारे स्वेम सेवी संगठनों और धर्मादा संस्थाओं ने ओक्सिजन सिलेंडर मुहया कराने का परियास किया था यहां तक की कई देशों ने ओक्सिजन भेच कर मदद की थी खुद केंदर सरकार ने दूसरे देशों से ओक्सिजन मंगाया था स्वास्थे राज्यमंत्री ने बेशक नया-नया काम संभाला है पर यह नहीं माना जा सकता की वे इन तथ्यों से वाकिफ नहीं होंगी आकड़े हर मामले में सही हो या उन्हें पत्थर की लकीर मान लिया जाए जरूरी नहीं आकड़ों के लिहाज से सरकार का पक्ष सही हो सकता है पर वास्तविक्ता किसी से छिपी नहीं है इसलिए मंतरी का इस सम्मंद में बयान बहुत बेरहम लगता है आकड़े जुटाने या फिर सरकारी कारवाई के लिए बने कागजाद में कुछ ते खाने होते हैं सरकारी अमला उनहीं खानों में हा ना या कोई संख्या वगेरा लिखकर अपनी जिम्मेदारी पूरी करता है इसलिए जुमला भी चलता है खाना पूरी करना अस्पतालों को इस बिमारी से सम्मंधित जानकारियां उपलब्ध कराने के लिए जो कागज बनाए गए चुँकि उनमें मौत के कारण में ओक्सिजन की कमी का कोई खाना ही नहीं था इसलिए उन्होंने यह कारण लिखना जरूरी नहीं समझा मौत के कारण में केवल कोरोना या फिर कुछ और लक्षन लिखकर खाना पूरी कर दी इस तरहे ऑक्सिजन की कमी से होने वाली मौतों का कोई आकड़ा उपलब्ध नहीं हो सका मगर इसका यह अर्थ नहीं की सरकार भी उसी को सच मान ले अब जब दूसरी लहर का प्रकोप काफी कम हो गया है उस दोरान हुई मोतों के बारे में अनेक संस्थाएं अध्यन कर रही हैं उन्हीं अध्यनों से यह भी जाहिर हो चुका है कि बहुत सारे अस्पतालों ने मौत का कारण वाले खाने में कुछ नही लिखा उसे खाली छोड दिया इससे मौत के वास्तुविक आकडे भी धर्ज नहीं हो सके आकडे छिपाने को लेकर राजनितिक बयान बाजियां भी खूब हुई केंद्र सरकार बेशक कहे कि स्वास्थे राज्यों का विशय है पर वह भला इस हकीकत से कैसे मुह फेर सकती ह कि राज्यों को ओक्सिजन उपलब्द कराना उसकी जिम्मेदारी थी यो यह पूरी तरह राज्यों का विशय भी नहीं संवर्ती सूची का मामला है जिसमें कैंद्र की जिम्मेदारी भी शामिल है इसलिए कोरोना के इलाज में हुई अनियमितताओं और मोतों के आकडे खीकरा नहीं फोड सकती मंत्री को इस विशय में सूचिंतित बयान देना चाहिए था और आकडों को दुरस्त कराने का आस्वासन भी पेरा जब भी भारत अपनी सीमा में आतंकवाद की समश्या की जटिलता के लिए पाकिस्तान को कट घरे में खड़ा करता है तब वह इसे मेहज आरोपों का खेल बता कर खारिच कर देता है लेकिन आए दिन इस बात के सबूत मिलते रहते हैं कि आतंकवादियों को शह और सनरक्षन देने के मामले में पाकिस्तान ने वैश्विक इस्तर पर दी गई चेतावनियों को लगातार नजर अंदाज किया है अब पाकिस् पाकिस्तान के सामने मुश्किल यह हो गई है कि वह भारत को तो पूर्वा ग्रह से प्रेरित बता कर दुनिया के देशों को भ्रमित करने की कोशिश कर सकता है लेकिन जब अमेरिका सहित अंतराश्ट्रिय संस्थाएं इसी समश्या के लिए उससे जवाब मांगते हैं तब वह बंगले जहागने लगता है हर ऐसे मोके पर वह इस दिशा में ठोस कारवाई करने का आस्वासन जारी करता है लेकिन जमीने इस्तर पर कोई ऐसा कदम नहीं उठाता जो समश्या की जटिलता को कम करे यह बेवजह नहीं है कि अपनी इस आदत के लिए वह अंतराश्ट्र मंचों और दूसरे देशों से फटकार और हिदायतें सुनता रहता है ताजा घटना करम में अमेरिका ने साफ सब्दों में पाकिस्तान से कहा है कि वह आतंकवाद के वित पोशन की जाच और संयुक्त राश्ट्र की और से चिनहित किये गए आतंकवादी संगठनों के सरग और कमांडरों के खिलाफ मुकदमा चला कर वित्तिय कारवाई बल यानी FATF की 27 सूत्री कारिय योजना को तेजी से पूरा करे गोरतलब है कि पिछले महिने एक ओनलाइन बेठक में FATF ने पाकिस्तान को इसलिए ग्रे सूची में कायम रखा था क्योंकि आतंकवाद का वित्ति पोशन करने वाले धन शोधन पर लगाम लगाने के तमाम आस्वासनों के बावजूद वह इस दिशा में ठोस कारवाई नहीं कर सका है FATF की और से इसपस्ट शब्दों में पाकिस्तान को जैशे महम्मद के सरगना मसुहूद अजहर और लशकर ए तैबा के संस्थापक हाफिज सहिद जैसे उन आतंकवादियों के खिलाफ जाच करने और मुकदमा चलाने के लिए कहा गया है जिन्हें सन्युक्त राष्ट्र की ओर से भी काफी पहले चिन्हित किया जा चुका है दर असल वेश्विक आतंकवाद का सामना करने के लिए किये गए दूसरे अन्य उपायों के अलावा 1990 में FATF का भी गठन किया गया था जिसका मक्सद धन्शोधन आतंकवादियों के वित पोशन और अंतराष्ट्रिय वित्य परनाली की अखंडता पर उत्पन खत्रों से निपटना है इसी संधर्ब में आतंकवाद के खिलाव इमानदारी से कदम नहीं उठाने की वजह से FATF ने पाकिस्तान को जून 2018 में ग्रे सूची में डाला था इस सूची में बने रहने की वजह से पाकिस्तान को अंतराष्ट्र इस्तर पर आर्थिक सहायता हासिल कर पाने के मामले में बड़े नुकसान उठाने पड़ रहे हैं यों अमेरिका ने इस संधर्व में सताई सूत्री कारियोजना के जादातर हिस्सों पर महतोपूर्ण प्रगर्ती करने के मध्यनजर यह उम्मीद जताई है कि पाकिस्तान इस मसले पर बाकी जरूरी कारवाई करने को लेकर भी तेजी दिखाएगा लेकिन अफसोस की बात यह है कि भारत और अंतराश्टिय समुदाय की ओर से बार बार शिकायत के बावजूद पाकिस्तान अपनी सीमा में इस्थित ठिकानों से काम करने वाले आतंकियों और आतंकवादी संगठनों के खिलाफ कोई ऐसा कदम उठाता नहीं दिखा है जो व एक बड़ी चुनोती के रूप में कायम है और इसकी वजह से तमाम देशों को इस समस्या से निपटने के लिए बड़े पेमाने पर धन और उर्जा खर्च करनी पड़ती है जाहिर है बिना संरक्षन ठिकाना और वित पोशन की सुईधा मिले आतंकी संगठनों के लिए दुनिया भर में अपना जाल फैलाने और गतिवीधियां संचालित करने में कामियाबी नहीं मिल सकती है स्टॉप